बिक बॉस के घर के अंदर हम सभी जाते हैं कि जब कंटेस्टन्स रोते हैं या हर्ट हो जाते हैं तो बाहर उनके फैंस भी बावले हो जाते हैं ठीक आप गुडवे में पकड़ लो कि बहुत जादा रियक्ट करते हैं फैंस और बहुत जादा हर्ट हो जाते हैं और वहीं सामने आकर एक बड़ा नोटिस जारी किया है और वो क्यों है चलिए आपको बताते हैं वल हलो गाइज और वेलकम टू फीफा फू उसमें जोतीन आहक जैसा मैंने कहा कि निम्रित की ममी इस वक्त काफी जादा हर्ट है काफी जादा एमोशनल है देखे जाहर सी बात है जब सुम्बुल का सब कुछ हो रहा था उस दौरान सुम्बुल के पापा सामने आए उन्होंने कहा कि देखो भईया मेरी बेटी को इस थरीके से आप घरगंदा टॉचर नहीं कर सकते करल के दिन मैंने आपको बताया कि उन्होंने इंडिरेक्टी सही लेकिन दिखा दिया कि हाँ टीना जो है वो कैसे बार बार सुम्बुल से दोस्ती करने की कोशिश करती है जबकि सुम्बुल है उल्टा जो नहीं बात करना चाहती है लेकिन फिर टीना ही बात में ब्लेब करती है कि तू हमारे बीच में आ रही है उसी के साथ साथ अब ऐसा लगता है कि निम्रित की मम् और इसको शेर करते हुए निमृत की टीम बताती है निमृत मादा इंदरपरीत को और आलुवालिया जो कि एक प्रिंसिपल है स्कूल में वो हाली मेरों ने बताया कि मैं और मेरे हस्बन ने जब यानि कि हम दोरों ने जब निमृत को इतना रोते हुए देखा हम बहुत ज़् हमने काफी strong रही है बहुत कम breakdowns होते हैं लेकिन जिस तरीकी का breakdown निमृत का हमने देखा वो बहुत ज़्यादा हमको पिंच किया बहुत ज़्यादा हमको वो hurt हुआ इसी के आगे वो कहते हैं कि when I saw her crying tears couldn't stop rolling down my eyes. In fact both me and my husband broke down just seeing our child crying. I am proud of my girl as it takes courage to come out in the open. She is very confident mature girl who is real and doesn't shy away from being whatever she is. She is still there strong confident and handling herself gracefully. That's what matters the most. कर पाते हैं हर किसी को दिपेका पड़कोन जैसे parents नहीं हैं उनकी mom ने उनके depression को खुद देखा था और उन्हें बताया था कि तुम्हें ये है But usually Indian families में ऐसा नहीं होता है आप भी जानते हैं इस बात को But फिल्हाल निमृत की mom ने ये जो emotional note शेयर किया है निमृत के openly सामने आने पर इस पर आप क्या कहेंगे बताये का सरूँ.